Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे Dimensional Analysis की लिमिट्स के बारे में कि इसकी क्या-क्या लिमिट्स होती हैं। इससे पहले वाली वीडियोस में हम कवर कर चुके हैं Dimensional Analysis की एप्लीकेशंस के बारे में कि हम Dimensional Analysis का किस-किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते थे। अब हमें पढ़ना है लिमिटेशन के बारे में कि उनमें कमियां क्या-क्या होती हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं पहली लिमिट की। देखो पहली लिमिट में बोला क्या गया है, this method does not give any information about the dimensionless constant K. देखो इस सेंटेंस का कहने का मतलब ये है, जब भी हम Dimensional Analysis की मदद से कोई भी फॉर्मूला को ड्राइव करते हैं तो उसमें जो हमारा कांस्टेंट टर्म आता है ना, तो इसकी वो कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं बताता हमारे लिए, इसका क्या यूज, क्या मतलब, मतलब इसकी क्या वैल्यू आने वाली है। जैसे कि हमने एक फॉर्मूला ड्राइव करते हैं काइनेटिक एनर्जी का, ये फॉर्मूला हम इस तरीके से ड्राइव करेंगे तो हमारा कुछ इस तरीके से आएगा। अब इस के के बारे में हमारे लिए कोई इंफॉर्मेशन नहीं देता है कि इसका के का मतलब क्या हुआ। देखो बेसिकली हमारे एक्सपेरिमेंटली हमारा फॉर्मूला लिखा है K is equal to half M V square, लेकिन इस के के बारे में यहाँ पे कोई भी हमारे लिए पता नहीं होगा कि ये जो हमारा डायमेंशनलेस जो कांस्टेंट टर्म है ये इसकी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देता। तो ये हमारा पहला, पहली लिमिटेशन हो जाएगी। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरी लिमिटेशन की। तो मैं सबसे पहले दूसरी लिमिटेशन लिखता हूँ। ठीक है, दूसरी लिमिट क्या है, it fails when a physical quantity. तो देखो लिमिटेशन सेकंड का कहने का मतलब है it fails when a physical quantity depend on more than three factors. Three factors बोल सकते हैं या टर्म, उसके पास हमारे पास डायमेंशंस भी हो बट उसका क्या होगा, फॉर्मूला ड्राइव नहीं कर सकते। देखो इस कहने का मतलब सेंटेंस है जो हमारी फिजिकल क्वांटिटी है जब वो थ्री फैक्टर से या मतलब थ्री फैक्टर से ज्यादा पे डिपेंड हो रही हो, ज्यादा पर डिपेंड हो रही हो, तो क्या होगा वहां पर ये फिजिकल क्वांटिटी वहां पर हमारा डायमेंशनलेस वर्क नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि हम वहां पे इस फॉर्मूले को ड्राइव नहीं कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए देखो ये, ये हमारे पास कोई फिजिकल क्वांटिटी है ना, मान लीजिए और भी टर्म्स पर डिपेंड कर रही है, मान लीजिए एक्सेलरेशन एक्स और मान लीजिए यहाँ पे मान लिया हमने टाइम, ठीक है, टाइम हमने मान लिया, ठीक है, टाइम की पावर मान ली और इसी तरीके से हमारा हो गया एक्स, यहाँ पे मान लेते हैं हमने v मान ली। ये देखो इन थ्री फैक्टर्स पर तो डिपेंड कर सके, यहाँ से हम फॉर्मूला को ड्राइव कर सकते हैं इन थ्री से, हमने आपको करके बताया था थ्री। अब यदि हमने एक टर्म और आ गई हमारे पास, एक टर्म और हमने कोई सी भी ले ली, मान लेते हैं हमने डिस्टेंस और जोड़ दिया, अब ये चार फैक्टर पर डिपेंड नहीं कर सकती है, तीन पर तो कर सकती है, तीन से ज्यादा पर लगाएंगे हम तो ये फेल हो जाएगी। Dimensional Analysis की मदद से हम चार, चार टर्म्स का फॉर्मूला नहीं निकाल सकते, मैक्सिमम थ्री, ठीक है, मिनिमम है मैक्सिमम थ्री तक।
थ्री से कम भी हो सकता है, लेकिन थ्री से ज्यादा टर्म ली ना तो वहां पर ये हमारा लॉ वर्क नहीं करेगा। यही हमारा बोलता है सेकंड वाला। सेकंड वाले में क्या बोला है, it's fail when a physical quantity depend on more than three factor. जब हमारी फिजिकल क्वांटिटी तीन से ज्यादा फैक्टर पर या बोल सकते हैं तीन से ज्यादा टर्म पर डिपेंड होगी ना, डिपेंड होगी तो भले ही उसके पास डायमेंशन हो पर हम फॉर्मूला ड्राइव नहीं कर सकते हैं, इसलिए इसकी ये दूसरी लिमिटेशन हो जाती है। अब हम बात करते हैं थर्ड लिमिटेशन के बारे में। तो सबसे पहले मैं थर्ड लिमिटेशन, थर्ड लिमिटेशन को लिखता हूं, ठीक है, जब तक आप ये सेकंड वाली लिखो, ठीक है। इट फेल, तो देखो बच्चों इसमें थर्ड लिमिटेशन की बात किया है। थर्ड लिमिटेशन क्या बोलती है, it's fails when a physical quantity is the sum और difference of two और मोर क्वांटिटीज। देखो कहने का मतलब है हमारी फिजिकल क्वांटिटीज, ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जिसमें हम सम करें या हम क्या करें, डिफरेंस करें या सब्सट्रैक्ट करें, तो ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज आ रही हैं हमारे पास तो उन पर वर्क नहीं करता। जैसे कि हमारे पास मान लीजिए दो physical U T plus half A T square, ऐसी फिजिकल क्वांटिटी आ रही है तो ये इन फिजिकल क्वांटिटीज पे वर्क नहीं करता, क्योंकि इनमें पता है हमारे पास क्या आ रहा है, एडिशन हो रहा है, सब्सट्रैक्शन हो रहा है, डिवीजन, तो ऐसी वाली फिजिकल क्वांटिटी आए तो नहीं बढ़ता। इस टर्म का कहने का मतलब ये वैलिड करती है सिर्फ और सिर्फ एक ही टर्म, हमारी एक ही टर्म आनी चाहिए। ये क्या अपने आप में पूरी टर्म, ये क्या अपने आप दो टर्म, दूसरी टर्म है, तो सिर्फ और सिर्फ एक टर्म पर डिपेंड करती है। इसका सेंटेंस का मतलब क्या है, एडिशन जिस टर्म में हमारा एडिशन हो रहा है जिस फिजिकल क्वांटिटी में, और सब्सट्रैक्शन या फिर डिफरेंस क्रिएट हो रहा हो, ऐसी टू और मोर क्वांटिटीज वो हम नहीं लिख सकते ऐसी क्वांटिटीज को, ठीक है, ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज को नहीं लिख सकते। इसकी v इज इक्वल टू में u plus two A S, G V, V square U square plus two A, ऐसी क्वेश्चन को भी हम ड्राइव नहीं कर सकते क्योंकि इनमें हमारा क्या आ रहा है एडिशन, सिर्फ और सिर्फ सिंगल टर्म के लिए। तो हम जैसे it is valid for only single term, only single term, single terms, ये हमारी जितनी भी क्वेश्चन आएगी ना सिंगल टर्म्स के लिए वैलिड होगी। अब देखो बच्चों, अब मान लीजिए हम इस क्वेश्चन को ड्राइव करेंगे ना तो इसमें कैसा आएगा, एस इज इक्वल टू में यू टी ए, एस ड्राइव हो जाएगी या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। हम इस फॉर्मूले को देखो हमारे लिए पूछा कि जो हमारे डिस्टेंस से डिपेंड कर रही है किस पे, वेलोसिटी पर डिपेंड कर रही, टाइम पर, एक्सीलरेशन, तो इस तरीके से हमारा इसका रिलेशन निकल के आएगा, पर एग्जैक्ट फॉर्मूला हमारा ये है, तो हम ऐसी वाली क्वेश्चन को इसके थ्रू सॉल्व नहीं कर सकते Dimensional Analysis की। ये थी इसकी लिमिटेशन नंबर थर्ड, ठीक है। अब हम बात करते हैं लिमिटेशन नंबर फोर्थ के बारे में। फोर्थ वाली लिमिटेशन क्या होती है, ठीक है, तो आप यहां पर डालो नंबर फोर, यहां पर फोर में लिखो वी।
तो देखो बच्चों, अब हम बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की कि फोर्थ पॉइंट में हमारा बोला क्या है, इसकी फोर्थ लिमिटेशन क्या है, ठीक है। अब हम फोर्थ लिमिटेशन की बात करते हैं। देखो बच्चों, फोर्थ लिमिटेशन में ये बोला गया we can not derive the formula containing trigonometric function, exponential function, log function etc which have no dimension. देखो इसमें बोला गया है ऐसी, देखो Dimensional Analysis की वजह जब भी हम फॉर्मूला को ड्राइव करेंगे ना, जिसमें हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आए, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का मतलब जिसमें आ जाए cos, cos theta, sine theta, tan theta, ऐसे फंक्शन आ रहे हो, तो हम ऐसे वाले फंक्शन को हम ड्राइव नहीं कर सकते, ऐसे फॉर्मूलाज को हम क्या कर सकते हैं, डायमेंशन की मदद से बना नहीं सकते, डायमेंशन फॉर्मूला की वजह से डिस्क्राइब नहीं कर सकते। एक्सपोनेंशियल फंक्शन आ जाए, एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता है ई की पावर एक्स, ई की पावर कुछ भी आ जाए टेन, तो ऐसे फॉर्मूलाज को भी हम ड्राइव नहीं कर सकते हैं क्योंकि, और ऐसे लॉग, लॉग जैसे लॉग की हमारी ऐसी कुछ भी वैल्यू हो जाए, ऐसे हमारे पास आ जाए लॉग एक्स की वैल्यू हमारी कुछ भी हो जाती, तो ऐसे फंक्शन आएंगे ना तो इनको हम नहीं कर सकते Dimensional Analysis की मदद से सॉल्व, ऐसे फॉर्मूलाज को हम ड्राइव नहीं, क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि पास इनके पास कोई डायमेंशन नहीं होता, तो एक इसकी ये लिमिटेशन होती है, ठीक है। तो ये होती है इसकी मेन मेन लिमिटेशन, ठीक है। तो इसी के साथ हमारी यही था आज का टॉपिक, हमको सिर्फ और सिर्फ लिमिटेशंस की बात करना था, तो यही होती है इसकी लिमिटेशन, ठीक है। तो इसी के साथ हमारी वीडियो खत्म होती है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.